बहुत बहुत स्वागत है प्यारे बच्चों आप सभी का आज की इस वीडियो में। और आज की ये स्पेशल वीडियो class 12th का आपका जो history का सब्जेक्ट है बच्चों, यानी कि इतिहास का, इसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, क्योंकि जैसा कि आप सभी बच्चों को पता है कि कल यानी कि 16 अक्टूबर 2024 को आपका history का जो mid term का एग्जाम है बच्चों, ये होने वाला है। ठीक है, आज आपका हिंदी इलेक्टिव का हुआ, कल आपका history का है, यानी कि आपके पास में तैयारी के लिए बिल्कुल भी टाइम नहीं बचा है। इसीलिए बच्चों आप सभी इतने कम टाइम के अंदर ही अपने history के mid term एग्जाम की जो तैयारी है उसको बेहतर से बेहतर कर सकें, आपकी जो प्रिपरेशन है वो इंक्रीज हो, और सबसे इंपॉर्टेंट कल के पेपर की आपकी तैयारी इतनी अच्छी हो जाए कि आप 80 आउट ऑफ बहुत अच्छा स्कोर कर सको। बच्चों इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए आपकी हेल्प के लिए आज हम लेके आए हैं एक most important sample question paper को, जिसे पूरा का पूरा इस एक ही वीडियो में आपको मैं सॉल्व करके समझाने वाला हूं। ठीक है, अब ध्यान से सुनो बच्चों, आपके history के mid term के एग्जाम के लिए ये हमारा दूसरा sample paper होने वाला है, जिसकी सबसे ज्यादा खासियत ये है कि सबसे पहले तो ये sample paper इस एक ही वीडियो में हम पूरा देखेंगे। ठीक है, तो इसीलिए कह रहा हूं कि वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि इस sample paper में हम जो भी क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं आपके history के, वो सारे क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, सिलेक्टेड हैं और रिपीटेड क्वेश्चन है बच्चों, जिसकी बहुत ज्यादा संभावना है कि इसमें से आपके कल के एग्जाम में बहुत से क्वेश्चन आ सकते हैं। जैसे हिंदी के आपको मैंने दो तीन sample paper करवाए थे, आपका 60% क्वेश्चन वही थे, यानी कि 60 नंबर तक के जो आपको मैंने करवा रखे थे। ठीक है, तो history में भी आपकी इतनी बढ़िया तैयारी करवाऊंगा। बस क्या करना है, इस sample paper को वीडियो को एंड तक देखो। बाकी आपके लिए आ, आपकी जो दोनों बुक्स हैं, इसके 8 नंबर के क्वेश्चंस हो गए, 3 नंबर के क्वेश्चंस हो गए, 8 एंड 3 मार्क्स के, इसके बाद आपकी मैप की वीडियो हो गई, ये सारी की सारी वीडियोस हमने अपलोड कर दी हैं। ठीक है, किसी भी बच्चे ने अगर कोई भी वीडियो नहीं देखी है तो जाइए फटाफट से चैनल पे, वहां से देख सकते हो। और बाकी आई बटन में आपको मैं हर एक वीडियो का लिंक दे दूंगा। ठीक है, चलो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले एक बार पेपर के पैटर्न को देखते हैं। देखो, मॉर्निंग या फिर इवनिंग, कोई भी टाइमिंग हो, ये आपका 3 घंटे का पेपर आएगा और ये 80 नंबर का आएगा। अब पेपर के पैटर्न को समझने के लिए आपको इसके सामान्य निर्देश जरूर पढ़ने हैं। जैसे कि history का जो पेपर है, अब इसमें आपके 5 खंड होने वाले हैं। सबसे पहले खंड का रहेगा, फिर खंड खा, फिर गा, फिर घा और ये आपका पांचवा वाला। ठीक है, सभी सेक्शन को मिला के पूरे पेपर में आपके 34 प्रश्न होने वाले हैं। खंड का के अंदर 1 से 21 बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे एक एक नंबर के, यानी कि टोटल आपके एग्जाम में 21 एमसीक्यू आने वाले हैं। तो एमसीक्यू के लिए एक अलग वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दी है। ठीक है, फिर खंड नंबर खा 22 से 27 लघु उत्तरीय प्रश्न होंगे बच्चों 3-3 नंबर के, यानी कि 3 नंबर के टोटल आपके 4 क्वेश्चन होने वाले हैं। ठीक है, फिर खंड गा के अंदर 28 से 30 दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होंगे आठ आठ नंबर के, यानी कि आठ नंबर के आपके तीन क्वेश्चन होंगे। अगर अथवा मिला दें तो ये छह क्वेश्चन बन जाते हैं आपके, ठीक है। फिर खंड घा में कैसे क्वेश्चन होंगे, इकतीस, बत्तीस, तैंतीस, ये आपके स्रोत आधारित चार नंबर के तीन क्वेश्चन होने वाले हैं। और सबसे आखिरी पांचवें सेक्शन में एक ही क्वेश्चन होगा थर्टी फोर मैप वाला, और ये आएगा आपका पांच नंबर का, ठीक है। तो बच्चों एमसीक्यू के लिए एक अलग वीडियो बना दी है, तीन नंबर के क्वेश्चन के लिए एक अलग वीडियो बना दी है, और आपके जो आठ नंबर के क्वेश्चन है इसके लिए भी वीडियो बना दी है, मैप के लिए भी एक अलग वीडियो मैंने बना दी है। सारी वीडियोस के लिंक आपको मैं आई बटन में दे दूंगा, यहां से जाके देख लेना। तो उस वीडियो में एंड तक बने रहो, अच्छी तैयारी करवाने की मेरी गारंटी है, बस समझना और वीडियो को पूरा देखना आपके हाथ में। तो इंग्लिश में देखो, पेपर में आपके फाइव सेक्शंस होने वाले हैं। सेक्शन ए में एक से इक्कीस आपके एमसीक्यू होंगे वन मार्क्स के, सेक्शन बी में ट्वेंटी टू से ट्वेंटी सेवन ये शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस होंगे थ्री मार्क्स के, सेक्शन सी में अट्ठाईस से तीस ये लॉन्ग आंसर टाइप के क्वेश्चंस होंगे एट मार्क्स के, एंड then section number आपका डी आ जाता है, इसमें इकतीस बत्तीस तैंतीस शॉर्ट्स बेस्ड क्वेश्चन होंगे आपके फोर मार्क्स के, और सेक्शन ई के अंदर एक ही क्वेश्चन होगा थर्टी फोर मैप वाला और पांच नंबर का, ठीक है। तो आर you guys ready? शुरुआत करें आज के sample paper को, तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बच्चों, आज की इस वीडियो का जो हमारा सबसे पहला खंड है, खंड नंबर का यानी कि सेक्शन ए, वो यहाँ से शुरू हो चुका है, ठीक है, जिसमें एक से इक्कीस ये हमारे बहुविकल्पीय प्रकार के क्वेश्चंस हैं। अब आपको क्या करना है बच्चों, जिन इक्कीस एमसीक्यूज को हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे, आप सभी बच्चे इसका आंसर अपने मन ही मन चैट सेक्शन में या फिर प्रीमियर चैट में जरूर आंसर करें, इससे आपकी भी प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है, और आपको पता चल जाएगा कि आपने कितनी तैयारी कर रखी है। चलो शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट करते हुए। देखो सबसे पहला क्वेश्चन हमसे क्या कहा गया है कि हड़प्पा सभ्यता की कृषि के बारे में गलत कथन का चयन कीजिए। तो हड़प्पा सभ्यता में जो एग्रीकल्चर होता था इसके बारे में आपको एक रॉन्ग जो ऑप्शन है वो चूज करना है। तो सबसे पहले देखो, हड़प्पा सभ्यता में कृषि में हलों का और बैलों का उपयोग होता था, बिल्कुल ठीक है। हमें जो इतिहासकारों को जो मोहरें मिली हैं उस पर वृषभ, एक सिंग वाला जानवर, इसके जो चिन्ह है वो मिले हैं, जिससे पता चलता है कि हलों व बैलों का उपयोग करते होंगे, ठीक है। हमें जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं, जिससे ये पता चलता है कि यहाँ पे दो फसलों को उगाया जाता होगा, क्योंकि जो जोता गया होता है ना वो एकदम समीकरण एक दूसरे पे काटते हैं ऐसे था, ठीक है, तो ये भी सही है। इवन सिंचाई के लिए नहरों और जलाशयों का प्रयोग किया जाता था, ये भी सही है। लेकिन कटाई में लोहे के औजारों का प्रयोग ये गलत होगा बच्चों, क्योंकि मेसोपोट ये जो हड़प्पा सभ्यता के लोग थे ये लोहे के औजार से परिचित थे ही नहीं, ठीक है। तो use the iron tools in cutting of the जो हमारी एग्रीकल्चर में फसल होती थी उसके बारे में, ठीक है। चलो अब यहाँ पे अगला क्वेश्चन है बच्चों कि अलवार और नैनार संतों का संबंध किस राज्य से है? ठीक है, अलवार और नैनार संतों का किससे संबंध है बच्चों? तमिलनाडु से। किससे संबंध है अलवार और नैनार का? तमिलनाडु से। अब एक चीज देखो, आप ना नैनार को याद करने के लिए एक ट्रिक अपना सकते हो, जैसे भगवान शिव की तीन आंखें हैं, ठीक है, त्रिनेत्र, त्रिनेत्रधारी हैं, तो नैनार का मतलब हो जाएगा वे संत जो भगवान शिव को मानते हैं, ठीक है, उनकी आराधना करते हैं। अलवार का मतलब हो जाएगा वे संत जो कि विष्णु को मानते हैं, ठीक है, इस प्रकार से ये हो गया आपका यहाँ पे कंप्लीट। अगला क्वेश्चन है बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट है कि मेरठ जिले के हस्तिनापुर नामक गांव का उत्खनन किस पुरातत्ववेत्ता के द्वारा किया गया था? बच्चों ये क्वेश्चन काफी अंदर से पूछा गया है कि महाभारत की जो कहानी है, महाभारत की जो कथा है, उसमें जो मेरठ जिले का हस्तिनापुर नामक गांव है, इसका उत्खनन किस पुरातत्ववेत्ता ने करवाया था बच्चों? बीबी लाल ने। किसने? बीबी लाल ने। ओके, तो by which archaeologist was the excavation of village named Hastinapur in Meerut district done, that is Bibi Lal. Question number fourth, शास्त्रों के अनुसार यह कहा गया था कि जो राजा थे ये केवल क्षत्रिय वर्ग से हो सकता था, लेकिन हमें इसके बहुत सारे अपवाद भी मिलते हैं, जैसे कि मौर्यवंश अपवाद है, शुंगवा कवड़ अपवाद है, शक शासक भी इसके अपवाद है, यानी कि जो डी वाला ऑप्शन है ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, सेम इसी तरीके से इंग्लिश में, according to scriptures only Kshatriya should be kings, which of the following is exception. तो ए बी सी सही है, तो D is the right answer. चलो अब यहाँ पे बच्चों आपका एक तीन नंबर का क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा कि जो वर्ण है उनके क्या-क्या कार्य होते हैं। ओके, तो देखिए हमें मिलान करना है, एक तरफ वर्ण दिए गए हैं और एक तरफ उनके कार्य दिए गए हैं। तो सबसे पहले जो हमारा वर्ण आता है वो होता है ब्राह्मण वर्ण। ब्राह्मण वर्ण का क्या कार्य होता है? ब्राह्मण वर्ग जो है ये अध्ययन करता है, वेदों की शिक्षा देता है, यज्ञ करता है, यज्ञ करवाता है, दान देता है, दान लेता है। ठीक है, ये करता है ब्राह्मण। ब्राह्मण के बाद आते हैं फिर क्षत्रिय। क्षत्रिय क्या करते हैं? क्षत्रिय जो होते हैं बच्चों ये युद्ध करते हैं, सुरक्षा करते हैं, न्याय करते हैं, यज्ञ करवाते हैं और दान देते हैं। वैश्यों का काम क्या है? वैश्यों का काम होता था कृषि, पशुपालन, व्यापार करना। और जो सबसे निचले पायदान पे होते थे शूद्र, इनका काम होता था तीनों वर्णों की सेवा करना। तो पहले पे ब्राह्मण, दूसरे पे क्षत्रिय, तीसरे पे वैश्य और चौथे पे शूद्र होते थे। ठीक है, अब कौन सा वर्ग क्या काम करता था इसको आप यहां से याद कर लो अच्छे तरीके से। तो इसमें अगर आप मिलान देखोगे तो मिलान कौन सा सही हो जाएगा? पहले का बी, दूसरे का सी, तीसरे का डी और चौथे का ए, यानी कि सी वाला। ठीक है, आप सभी बच्चे इन एमसीक्यू क्वेश्चन का जो आंसर है ना अपने मन ही मन सोचते चलो। जब वीडियो एंड होगी ना आपकी, या फिर ये सेक्शन एंड होगा आपका, तो आप मुझे स्कोर में बताना भी 21 में से आपने कितने के सही आंसर दिए, ताकि मुझे भी तो पता चले कितनी तैयारी कर रखी थी। ठीक है, तो एक तरफ है कैरेक्टर, एक तरफ है वर्क। तो क्षत्रिय क्या करते थे इसके बारे में बी सही है, वैश्य क्या करते थे इसके बारे में सी, शूद्र क्या करते थे तो डी, और ब्राह्मण क्या करते थे तो A. That means option number C is the correct. चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है बच्चों कि सिलसिला यानी कि जो जंजीर है इसकी पहली अटूट अटूट कड़ी कौन है, यानी कि who was the first unbroken link of the chain, यानी कि जंजीर सिलसिला की अटूट कड़ी सबसे पहले कौन है बच्चों? तो ये हैं पैगंबर मोहम्मद। कौन है? पैगंबर मोहम्मद। ओके, अगला क्वेश्चन नंबर सेवंथ, जो अर्थशास्त्र है इसकी रचना किसने की है? ठीक है, तो बच्चों आ, क्या नाम है, मौर्य साम्राज्य में जो अर्थशास्त्र किताब है इसकी रचना किसने की है बच्चों? ठीक है, हु कंपोज्ड इकोनॉमिक्स, तो ये किसने रची है बच्चों? कौटिल्य ने। किसने? कौटिल्य ने। उसके बाद जो मेगास्थनीज हैं इन्होंने कौन सी रची है बच्चों? इन्होंने रची है इंडिका। कौन सी रची है? इंडिका। अशोक की बात करें तो ये आधुनिक भारत के प्रसिद्ध महाशासक माने जाते हैं जिन्होंने कलिंग उड़ीसा पर विजय प्राप्त की। जेम्स प्रिंसेप की बात करें तो इन्होंने दो जो लिपियां थी, ठीक है, कौन कौन सी लिपियां, एक तो थी ब्राह्मी, दूसरी थी खरोष्ठी, इसका अर्थ निकाला था। ठीक है, अब इसी क्वेश्चन को यहाँ पे इंग्लिश में तो बता ही दिया है। अब है क्वेश्चन नंबर एट, हड़प्पा सभ्यता के हरियाणा में स्थित स्थल कौन से हैं? ठीक है, तो हड़प्पा के ज्यादातर स्थल पाकिस्तान में है। टोटल आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग पांच आपको याद करने हैं। फिर आपके राजस्थान में आ जाते हैं, ठीक है, राजस्थान, इसमें टोटल आपके तीन हैं, तीन से चार हैं, और हरियाणा में आपके दो हैं। कौन कौन से हरियाणा में दो बच्चों? पहला तो है आपका यहाँ पे राखीगढ़ी जो कि ऊपर की साइड है, और बनावली जो है ये नीचे की साइड आ जाता है। ठीक है, तो पहला और दूसरा ये दोनों सही है, दैट मीन्स ऑप्शन डी आपका एकदम करेक्ट है। ओके बच्चों, अच्छा आपसे मैं एक क्वेश्चन पूछता हूं बच्चों, आप मुझे ये बताओ कि जो रंगपुर है, ठीक है, रंगपुर ये भारत के किस राज्य में है? ठीक है, रंगपुर हड़प्पा स्थल ये भारत के किस राज्य में है? फटाफट से बताओ, किसको पता है रंगपुर भारत के किस राज्य में? कमेंट करो सारे बच्चे। तो where are the sites of, एक सेकेंड, हड़प्पा आएगा basically, Harappan civilization located located in Haryana, तो राखीगढ़ी बनावली है, तो ऑप्शन डी है। Question number ninth, Ibn Battuta को दूत के रूप में कब और कहां भेजा गया था? तो उसे दूत के रूप में कहां भेजा गया था बच्चों? चाइना भेजा गया था। और कब भेजा गया था? तेरह सौ बयालीस में। एक आपका एमसीक्यू ये बन सकता है बच्चों कि इब्न बतूता अपने देश वापस कब गया था? तो याद रखना तेरह सौ चवालीस में। ठीक है, यहां तक कि पान, पान जो है, पान, इसका संबंध किससे? इब्न बतूता से है। इब्न बतूता की ग्रंथ का क्या नाम है, फ्रांसवा बर्नियर के ग्रंथ का क्या नाम है, और वो जो अल-बरूनी था उसके ग्रंथ का क्या नाम है, ये भी याद करके जाना। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर आपका जो सी वाला है ये यहाँ पे सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन नंबर टेंथ कि दसवीं शताब्दी में ही अपार संवदर और सुंदरार की कविताएं किसमें संकलित की गई थी? बच्चों ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है और डिफिकल्ट भी है। क्या पूछा गया है? दसवीं शताब्दी में अपार संबदर और सुंदरार की जो कविताएं थी वो किसमें संकलित की गई बच्चों? किसमें की गई थी? तवरम। क्या बोलते थे उनको? तवरम बोलते थे, ठीक है। नलीरा दिव्यवृद्धम क्या है बच्चों? ये अलवार संतों का मुख्य काव्य संकलन है। शरिया बेसिकली इस्लाम धर्म का एक कानून है। जिम्मी एक समुदाय है। तो ऐसी चीजें हैं। हालांकि आंसर आपका ए वाला सही है यहाँ पे, ठीक है। तो ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। चलो क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ में महानवी डिब्बा के संबंध में कुछ कथन दिए गए हैं। सबसे पहला, महानवी डिब्बा जो है वो एक विशाल काय मंच है, बिल्कुल ठीक है। महानवी डिब्बा में दस दिन के हिंदू त्योहार जैसे कि महानवमी, दशहरा इत्यादि को मनाया जाता था, ठीक है। महानवी डिब्बा ये विजयनगर शासक अपने रुतबे और ताकत का प्रदर्शन करते थे इन दस दिनों को त्योहार पे, बिल्कुल ठीक है। महानवी डिब्बा एक सामरिक केंद्र है, ये गलत है, क्योंकि जब यहाँ पे त्योहार वगैरह मनाए जा रहे हैं तो यहाँ पे क्या हो गया, हवन वगैरह भी होंगे, यानी कि ये एक अनुष्ठानिक केंद्र था, सामरिक केंद्र नहीं। दैट मीन्स ऑप्शन नंबर जो सेकंड है ये करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो महानवी डिब्बा के बारे में पहला, दूसरा, तीसरा सही है, बट फोर्थ आपका रॉन्ग हो जाएगा, तो आपका बी करेक्ट है। चलिए क्वेश्चन नंबर 12th, बौद्ध धर्म में जो स्तूप होते हैं इनमें कैसे स्थलों को शामिल किया जाता है? तो बौद्ध धर्म में कैसे स्थलों को शामिल किया जाता है बच्चों? ऐसे स्थल जो कि खास वनस्पति तथा उस उनकी अनूठी चट्टानें हो, विस्मयकारी प्राकृतिक सौंदर्य हो, एक छोटी सी वेदी भी इसमें शामिल होती है, ठीक है। यानी कि जो डी वाला ऑप्शन है ये आपका करेक्ट हो जाएगा। तो how sites are included in the stupa, तो आपके सामने ये पॉइंट है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है बच्चों कि हड़प्पा सभ्यता में जो फ्यांस के लघु पात्र हैं ये कहां से प्राप्त होते थे? बच्चों देखो जो शवाधान है, ठीक है, आ, क्या बोलते हैं वो, हड़प्पा सभ्यता की जो आर्थिक स्थिति है इसको जानने के लिए बेसिकली समाधान के तरीके, एक तो विलासिता की वस्तुएं थी और एक रोजमर्रा की जिंदगी की। तो विलासिता की वस्तुओं में जो फयांस है ये भी शामिल था। तो फयांस के लघु लघु जो पात्र है ये हमें कहाँ से मिले हैं बच्चों? ठीक है, ज्यादातर कहाँ से मिले फटाफट से बताओ। अब देखो इसका अंदाजा आप जो है ना इस तरीके से लगा सकते हो कि गुजरात और कालीबंगन, ये तो वर्तमान का गुजरात का नाम है तो ये तो होगा नहीं, ठीक है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान, ये हड़प्पा के समय समय में अगर देखा जाए तो ये आ, ये नाम तो थे ही नहीं उस समय, है ना। अफगानिस्तान और मिस्र ये भी नाम नहीं थे, तो मतलब मोहनजोदड़ो और हड़प्पा से हमें ये फ्रांस के लघुपात्र मिले थे, ठीक है। और ये शहरी केंद्र थे, तो सिंपल सी बात है, ज़्यादा विकसित थे तो यहाँ पे अमीर लोग रहते होंगे, यहीं से मिला होगा। तो पता है कई बार क्वेश्चन का आंसर क्वेश्चन में ही होता है, बस हमें उसको समझना चाहिए होता है, ठीक है। तो where are the miniature characters of faience obtained, तो Mohenjodaro and Harappa. Question number fourteen, James Prinsep ने अशोककालीन जो ब्राह्मी लिपि थी इसका अर्थ कब निकाला, ठीक है। तो अशोककालीन ब्राह्मी लिपि का अर्थ कब निकाला इन्होंने, 1838 में। तो when did James Prinsep decipher the Brahmi script of the Ashoka period, तो 1838, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टींथ, अब ये थोड़ा डिफिकल्ट है क्योंकि इस पे ज्यादातर आपका ध्यान नहीं गया होगा। गद्य तिंदु जातक नामक कहानी में क्या बताया गया है? तो गद्य तिंदु जातक नामक कहानी में क्या बताया गया बच्चों? जनता में राजा की छवि क्या है, इमेज क्या है किंग की पब्लिक में, ये बताया गया है इस गद्य तिंदु जातक नामक स्टोरी में, ठीक है। तो आपका ये वाला हो गया। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 16। देखो आपको इतना तो पता है कि मनुस्मृति का संकलन कब से कब तक हुआ था, लेकिन मनुस्मृति से मिलते जुलते हुए जो वृहद उप-, अ, उपदेशात्मक प्रकरण है ये महाभारत में कब जोड़े गए? संकलन एक अलग बात है, लेकिन इसको महाभारत में कब जोड़ा गया, इससे मिलते जुलते कुछ बात है। तो कब हुआ था बच्चों ये? लगभग 200 से 400 ईसा पूर्व के बीच। ईसा पूर्व नहीं, ईसवी के बीच है, ईसा पूर्व तो पहले हो जाता है, ये ईसवी की बात हो रही है, यानी कि ऑप्शन जो डी है आपका ये करेक्ट है। चलिए अब इसका अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17 कि सबसे प्राचीन कृत्रिम गुफा अशोक के आदेश के आदेश से किस संप्रदाय के लिए बनाई गई थी? ठीक है, तो अशोक ने आदेश दिया था कि एक गुफा बनानी है जो कि काफी प्राचीन और कृत्रिम है, ठीक है, तो किसके लिए बनाई गई थी बच्चों? आजीवक संप्रदाय के लिए। किसके? आजीवक संप्रदाय के लिए। ठीक, इसको इंग्लिश में देख लेंगे। For which sects was the oldest artificial cave built on the orders of Ashoka, तो ऑप्शन सी है। अगला क्वेश्चन नंबर 18, 19वीं शताब्दी में डैश ने एशियाई उत्पादन शैली के सिद्धांत को और आगे बढ़ाया, यानी कि नाइनटीन्थ सेंचुरी में किसने जो एशियन प्रोडक्शन स्टाइल है इसको और एडवांस बनाया, ठीक है, तो वो कौन सा, कौन से थे बच्चों? उनका नाम था कार्ल मार्क्स, मॉन्टेस्क्यू या फिर दुआर्ते बारबोसा या फिर जॉर्ज बैप्टिस्टा टेवनियर। किसने किया था बच्चों? फटाफट से सोचो। तो एशियाई उत्पादन शैली के सिद्धांत को कार्ल मार्क्स ने आगे बढ़ाया था। किसने? कार्ल मार्क्स ने। तो ऑप्शन आपका ए करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 19, देखो राक्षसी तांगड़ी युद्ध विजयनगर की सेना के नेतृत्व में किसने किया था? यानी कि देखो राक्षसी तागड़ी युद्ध जो हुआ था पंद्रह के आसपास में विजयनगर में, तो इसकी जो सेना थी विजयनगर की सेना, इसका नेतृत्व किसने किया था बच्चों? भाई कृष्णदेव राय तो तुलुव वंश से संबंधित थे, तो ये तो पहले ही हट गए थे, ठीक है। उसके बाद राम मोहन राय का तो कोई वो ही नहीं है, विक्रमादित्य राय का तो कोई आपकी किताब में कोई वर्णन ही नहीं है, यानी कि राम राय ने नेतृत्व किया था। अब बच्चों कृष्णदेव राय के बारे में आप कुछ बातें याद कर लो, जैसे कि इनका संबंध तुलुव वंश से था, ठीक है। कृष्ण और जो तुंगभद्रा नदी थी इसके बीच का जो दोआब का क्षेत्र था इन्होंने इसे जीता और साम्राज्य में हासिल कर लिया, ठीक है। और भी जो एरिया थे उनको जीत के हासिल किया। इन्होंने अपनी माता के नाम पर एक उपनगर की स्थापना करी थी जिसका नाम था बच्चों नगलपुरम, ठीक है। मैं आपको कुछ एक्स्ट्रा जो इन्फॉर्मेशन है वो भी बताते चलूंगा, ठीक है। नगलपुरम और जो विरूपाक्ष मंदिर है इसका जो प्रवेश द्वार है, ठीक है, प्रवेश द्वार कह लीजिए जिसे आप गोपुरम बोलते हो ना, गोपुरम, तो उसके निर्माण का श्रेय भी इनको जाता है। इन्होंने भी निर्माण करवाया था अपने राज्य भी आरोहण के दौरान, ठीक है। तो वैसे तो नेतृत्व तो रामराय ने किया, बाकी कृष्णदेवराय के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन एक्स्ट्रा मैंने आपको बता दी, ठीक है, इस प्रकार से। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। देखो, पापियों के बढ़ते प्रभाव तथा दुनिया में अवस्था और नाश की स्थिति जब आ जाती है तब विश्व की रक्षा के लिए भगवान अलग अलग रूपों में अवतार लेते हैं। यह कथन किससे संबंधित है? यानी कि जब जब पृथ्वी पर पाप बढ़ा है तब तक भगवान अवतरित हुए हैं अपने भक्तों को उस पाप से मुक्ति प्रदान करने के लिए, ठीक है। जैसे कि भगवान परशुराम जी ने क्या कहा है कि मैंने 22 बार इस पृथ्वी को क्षत्रियों से खाली किया है, ठीक है, ताकि जो पाप की स्थिति है उसको खत्म किया जा सके, विश्व की रक्षा की जा सके, कल्याण किया जा सके, ठीक है। तो ये किसके संबंध में बच्चों? ये है वैष्णववाद के संबंध में। किसके? वैष्णववाद। सेम इसी को इंग्लिश में देखेंगे तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे हो जाएगा। अब बच्चों आपका एक क्वेश्चन है कि मगध के शक्तिशाली होने के क्या कारण थे? तो भाई मगध जो था वो शक्तिशाली था, क्यों? क्योंकि मगध प्राकृतिक रूप से सुरक्षित था और यहाँ पे लोहे का प्रयोग भी तेजी से होता था, यानी कि ये प्राकृतिक रूप से सुरक्षित था। एक तो ये क्योंकि इसकी इर्द गिर्द पहाड़ियां थी तो कोई भी इसे आक्रमण करने से पहले कई बार सोचेगा। लोहे का उपयोग एक इसमें आ जाता है, ठीक है। उसके बाद उपजाऊ भूमि तथा जलमार्ग के द्वारा परिवहन, वो भी इसमें आ जाता है, यानी कि यहाँ की जो भूमि थी वो उपजाऊ थी, जलमार्ग के द्वारा यहाँ पे परिवहन होता था, ठीक है। तो कम मात्रा में तेजी से परिवहन होता था तो पैसा भी बचता था, समय भी और धन सब कुछ बचता था, मेहनत भी। उसके बाद मगध में बहुत ही योग्य शासक होते थे, जैसे कि बिंबिसार अजातशत्रु, जिन्होंने मगध को और शक्तिशाली बनाए, इसके विस्तार को और बढ़ाया। दैट मीन्स ऑप्शन जो डी है आपका ये करेक्ट हो जाएगा। अगर आपने यहाँ पे ध्यान दिया हो तो आपका एक तीन नंबर का क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। कौन सा? कि मगध के शक्तिशाली होने के क्या कारण हैं? तो प्राकृतिक रूप से सुरक्षित है, लोहे का उपयोग, उपजाऊ भूमि, जलमार्ग द्वारा परिवहन, योग्य शासक। अब इन्हीं को एक एक लाइन में आपको एक्सप्लेन कर देना है। तो this was a reason for Magadh being powerful. तो क्या रीजन है मगध के पावरफुल होने का, वो आप यहां से पढ़ सकते हो।
ठीक है। तो अभी तक हमने 21 मिनट के अंदर अपने 21 जो क्वेश्चंस हैं इनको यहाँ पे अच्छे से पढ़ लिया है बच्चों, ठीक है। तो एक बार अब सारे के सारे बच्चे मुझे चैट सेक्शन में या फिर कमेंट बॉक्स में बताओ कि आपने 21 में से कितने एमसीक्यू क्वेश्चंस का जो आंसर वो एकदम राइट दिया है, ताकि मुझे भी पता चल जाए भाई कि हाँ आप पढ़ाई कर रहे हो अच्छे से कि नहीं, ठीक है। फटाफट से बताओ 21 में से कितने का राइट आंसर दिया है। और अब हम चलते हैं अगले सेक्शन की तरफ, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बच्चों हमारा अगला सेक्शन जो है खंड नंबर खा यानी कि सेक्शन बी वो ऐसे शुरू हो चुका है, जिसमें 22 से लेके 25 ये लघु उत्तरीय प्रकार के क्वेश्चंस होंगे 3 मार्क्स के, यानी कि 3 नंबर के टोटल 4 क्वेश्चंस, और बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से पढ़ना, ठीक है। देखो क्वेश्चन नंबर 22 क्या कहता है, महाजनपद की प्रमुख विशेषताएं तथा उनमें किए जाने वाले कार्य लिखो। बच्चों याद रखना महाजनपद का एक क्वेश्चन जरूर आएगा, चाहे वो उसके कार्यों के आ जाए या फिर विशेषता का आ जाए। तो महाजनपद की प्रमुख विशेषताएं क्या-क्या हैं और इनमें कौन-कौन से कार्य किए जाते थे, तो आओ बच्चों ध्यान से समझते हैं। देखो इस क्वेश्चन को 8 नंबर में भी पूछा जा सकता है, इसीलिए मैं 8 नंबर के हिसाब से आंसर बताऊंगा। पहला पॉइंट है महाजनपद की प्रमुख विशेषताएं। दरअसल बौद्ध और जैन ग्रंथों में महाजनपद नाम के 16 राज्यों का उल्लेख है। कितने? 16 राज्यों का उल्लेख है, किसमें? बौद्ध और जैन ग्रंथ में, ठीक है। लेकिन सबसे ज्यादा जो जरूरी है वो 5 से 6 हैं। वज्जी है, मगध है, कौशल है, कुरु, पांचाल, गांधार और अवंती। टोटल ये, अ, 6-7 हैं जो कि ज्यादा इंपॉर्टेंट है महाजनपदों के बारे में। अब पहली इनकी विशेषता तो ये है कि महाजनपदों का जो शासन था इसके बारे में कैसे, ज्यादातर जो महाजनपद होते थे इन पर एक राजा का शासन होता था। जिन 16 महाजनपदों की बात की गई ना, उनमें ज्यादातर पे तो राजा शासन करते थे, एक ही शासन था। लेकिन जहां पे राजा शासन नहीं करते थे वहां पे गढ़ या फिर संघ के नाम से प्रसिद्ध राज्यों में अनेक लोगों का समूह शासन करता था। जो ज्यादा पावरफुल होता था, प्रसिद्ध होता था, वो शासन करता था, ठीक है। और इस समूह का प्रत्येक व्यक्ति राजा कहलाता था, जैसे कि भगवान महावीर और भगवान बुद्ध, ठीक है। फिर बारी आती है महाजनपदों की राजधानी की। प्रत्येक महाजनपद की अपनी अपनी एक राजधानी होती थी जो कि ज्यादातर किलेबंद होती थी सुरक्षा की दृष्टि से, ठीक है। अब महाजनपदों की राजधानी के रखरखाव के लिए प्रारंभिक सेनाओं और नौकरशाहियों के आर्थिक स्रोत की जरूरत पड़ती थी, तो ये यहाँ पे होता था। उसके बाद महाजनपदों में क्या-क्या कार्य किए जाते थे, तो महाजनपदों में शासकों का कार्य होता था किसानों से, व्यापारियों से और शिल्पकारों से भेंट और कर वसूलना। पहला काम कर, उसके बाद भेंट वसूलना।
साथ ही महाजनपदों के लोगों का संपत्ति जुटाने का एक दूसरा तरीका यह था कि पड़ोसी राज्य पे आक्रमण करके धन इकट्ठा कर लिया जाए। ठीक है, तो एक प्रकार से आपका ये पॉइंट भी यहाँ पे लिखना है। ओके बच्चों, तो महाजनपद के बारे में आप पॉइंट याद रखोगे। अब अगला जो क्वेश्चन है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, अथवा में दिया गया है कि ईसा पूर्व प्रथम शताब्दी का काल विश्व इतिहास में महत्वपूर्ण मोड़ क्यों माना जाता है। तो विश्व इतिहास में ये जो ईसा पूर्व प्रथम शताब्दी का काल है ये इंपॉर्टेंट क्यों है बच्चों? बहुत सारे रीजन की वजह से इंपॉर्टेंट है। कैसे कैसे देखो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ईसा पूर्व प्रथम शताब्दी का काल विश्व इतिहास में महत्वपूर्ण काल है क्योंकि इस समय चिंतकों का उद्भव हुआ। आपको बस तीन कंट्रीज और तीन उसके याद कर लेने हैं, जैसे कि सबसे पहला यूनान में सुकरात, प्लेटो, अरस्तु, भारत में महावीर और बुद्ध। बस इतना याद कर लो, बस ये ठीक है। ठीक है, तो क्या याद रखोगे कि ईसा पूर्व प्रथम शताब्दी में चिंतकों का उद्भव हुआ, ईरान में जरथुस्त्र, चीन में युगसी, यूनान में सुकरात, प्लेटो और अरस्तु, भारत में महावीर और बुद्ध। इन सभी चिंतकों ने इंसानों और विश्व व्यवस्था के बीच रिश्ते को समझने की कोशिश करनी शुरू कर दी। आम लोगों ने अपने और विश्व व्यवस्था के बीच में रिश्ते को समझना शुरू कर दिया था। गंगा घाटी में नए राज्य, नए शहर उभर रहे थे और ये नए राज्य, नए शहर सामाजिक और आर्थिक जीवन में कई तरीके के बदलाव भी ला रहे थे। चौथा, पूर्व वैदिक परंपरा की जानकारी जो हमें कि जो कि हमें 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व में संकलित ऋग्वेद से मिलती है, उसका संकलन भी इसी टाइम पीरियड में हुआ था। ठीक है, इसके अलावा लोहे का, सिक्के का प्रचलन, तेजी से उपयोग, वो सब कुछ भी यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, बस इस प्रकार से ईसा पूर्व प्रथम शताब्दी का काल इंपॉर्टेंट माना जाता है। अब आप बता देंगे, है ना। चलो अब बारी आती है हमारे अगले क्वेश्चन की। तो कहा गया है write the main characteristics of Mahajanapada and the work done it done in it. तो मेन फीचर्स क्या है महाजनपद के, पहले ये बताएंगे, फिर रूल कैसे होता था महाजनपद में, कैपिटल्स क्या है महाजनपद की, और उसके बाद में फंक्शंस क्या होते हैं महाजनपद में, ये देख लीजिए। ठीक है, सारी चीजें लिखी हुई हैं, बस आपको पढ़ना है वीडियो को पॉज करके। उसके बाद अगला question, why is the period of the first millennium BC considered an important turning point in the world history, world history. तो क्यों माना जाता है बच्चों? बिकॉज ऑफ दैट. ये आपके यहाँ पे रीजंस है, आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आपका ये क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट हो गया। ओके, तो चलिए बच्चों अब हम बात करते हैं तीन नंबर के अपने अगले क्वेश्चन की, और बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो, अलवार और नैनार संतों का जाति प्रथा के प्रति क्या दृष्टिकोण था, इसका वर्णन कीजिए। ठीक है, चाहे आप अलवारों की बात करो, चाहे आप नैनार संतों की बात करो, दोनों का ही जाति प्रथा के प्रति जो दृष्टिकोण है वो एक जैसा था। कैसे? अलवार और नैनार संतों का जाति प्रथा के प्रति दृष्टिकोण। सबसे पहला पॉइंट, अलवारों ने और नैना संतों ने जो ब्राह्मणीय व्यवस्था है और जो जाति व्यवस्था है इसका विरोध किया है। अब आप इसको कैसे सिद्ध करोगे कि इन्होंने विरोध किया है? सबसे पहला पॉइंट, ये सत्य प्रतीत होता है क्योंकि अलवार और नैनार भक्ति संत समाज के विभिन्न समुदायों से आते थे, जैसे कि ब्राह्मण भी इसमें शामिल थे, शिल्पकार भी शामिल थे, किसान भी, मजदूर भी, गरीब भी, वैश्य भी, शूद्र भी, राजा भी, क्षत्रिय भी, सभी जातियों के लोग इन संतों में शामिल थे। ठीक है, उसके अलावा ब्राह्मणों ने जिन्हें नीच समझा, जिन्हें अपवित्र माना, जैसे चांडाल हो गए, ठीक है, या फिर जो शूद्र हो गए, वैश्य हो गए, इनको नीच माना, उन्हें भी अलवार नैना संतों में शामिल किया गया। ठीक है, अलवार और नैना संतों की जो रचनाएं हैं इनको वेदों के जितना महत्वपूर्ण बताया गया है। जितने वेद हमारे महत्वपूर्ण हैं उतने ही अलवार नैना संतों की रचना भी महत्वपूर्ण है। एक एग्जाम्पल है बच्चों, नल ईरा दिव्य प्रबंधम। अलवार संतों का मुख्य काव्य संकलन नल ईरा दिव्य प्रबंधम है, जिसको तमिल वेद के रूप में वर्णित किया गया है। ठीक है, इस तरीके से आप बता सकते हैं कि अलवार नैना संतों का जातीय प्रथा के दृष्टिकोण। इसके अलावा आप ये भी बता सकते हैं कि इन्होंने विधवा पुनर्विवाह को स्वीकार किया और जो सती प्रथा थी, ठीक है, कौन सी सती प्रथा, इसको ठुकराया, यानी कि इन्होंने इसको अमान्य बताया। ठीक है, इसके अलावा बता सकते हैं कि आपके जो कर्म हैं वो जन्म से आधारित होंगे। ये भी इन्होंने ब-, अ, गलत ब-, मतलब, अ, ब्राह्मणों ने बोला कि आपके जो कर्म हैं वो जन्म से आधारित होंगे, आपका जो जिंदगी है वो जन्म पे आधारित होगी, जिस वर्ण में जन्मेंगे आपको वही काम करना होगा। ठीक है, लेकिन अलवार और नैना संतों ने इसे भी नकारा, क्योंकि वो कहते हैं कि जन्म नहीं बल्कि हमारे कर्म डिसाइड करते हैं कि हमारे समाज में स्थिति क्या होगी। ठीक है, तो ऐसे करके आप यहाँ पे समझा सकते हो। चलो अब सेम इसी को इंग्लिश मीडियम में देखेंगे। What was the attitude of the Alvar and Nainar sons towards the caste system? तो क्या है, अब इन सभी को आप यहां से पढ़ सकते हो बच्चों। ठीक है, चलो अब यहाँ पे अगला जो क्वेश्चन है आपके अल-बिरूनी वाले चैप्टर से है, यात्रियों के नजरिए। तो 24 कहता है कि अल-बिरूनी का जाति व्यवस्था के प्रति विवरण लिखिए। तो अल-बिरूनी का जाति व्यवस्था के प्रति विवरण क्या था बच्चों? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखो, दरअसल अल-बिरूनी ने यह बताने की कोशिश की थी कि जाति व्यवस्था ऐसा नहीं है कि केवल भारत में ही है, बल्कि भारत के अलावा विश्व के कई देशों में, खुद जहां से अल-बिरूनी आया था, ठीक है, जैसे कि फारस और अन्य देशों में भी जाति व्यवस्था रही थी। ठीक है, अल-बिरूनी कहता है कि प्राचीन फारस में चार वर्ग, जैसे कि पहला वर्ग जो था घुड़सवार और शासक वर्ग, तीसरा, अ, तीसरा नहीं दूसरा।
दूसरा, हाँ दूसरा भिक्षु तथा पुरोहित वर्ग, तीसरा था वैज्ञानिक, चिकित्सक और खगोलशास्त्री वर्ग, और चौथा था किसान और अन्य शिल्पकार वर्ग। ठीक है, तो प्राचीन फारस में भी चार वर्ण थे, जैसे कि भारत में चार वर्ण थे। ठीक है, हालांकि अल-बिरूनी इस बात को तो मान्य, आ, मानता है कि जो ब्राह्मणवादी जाति व्यवस्था है ये ठीक है, लेकिन जब ब्राह्मण ये बोल देते हैं कि हमारी इस वर्ण व्यवस्था में कुछ लोग अपवित्र हैं, जैसे कि चांडाल हो गए, ठीक है, और जिनको तीनों वर्णों की सेवा करनी है वो हो गए, तो अल-बिरूनी कहता है कि ये मैं गलत मानता हूं। क्यों कहता है वो ऐसा? वो ऐसा इसलिए कहता है कि हर वो वस्तु जो अपवित्र हो जाती है वो अपनी पवित्रता की मूल स्थिति को पुनः प्राप्त करने के प्रयास में प्राप्त कर सकते हो, सफल हो सकते हैं। जैसे अल-बिरूनी कहता है कि जिस प्रकार से हवा प्रदूषित हो जाती है तो सूर्य की रोशनी हवा को स्वच्छ करती है, इसके अलावा समुद्र में नमक पानी को गंदा होने से बचाता है, उसी प्रकार से हर व्यक्ति अपने द्वारा किए गए दुष्कर्मों का भी पवित्रता प्राप्त कर सकता है। उसके अलावा इसके, अ, अल-बिरूनी के अनुसार जाति व्यवस्था में अपवित्रता की अवधारणा प्रकृति के नियमों के खिलाफ है। ठीक है, तो ये, अ, अवधारणा थी बच्चों किसकी? अल-बिरूनी की जाति व्यवस्था के प्रति। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, इंग्लिश में आ जाएगा कि write Al Biruni's description of the caste system. तो आप देख सकते हैं ये सारे पॉइंट यहाँ पे दिए गए हैं बच्चों। ओके, चलो अब हमारा अगला क्वेश्चन आ जाता है। इसमें हमारे दो क्वेश्चन अगर आप ध्यान से देखेंगे तो दिए गए हैं। सबसे पहला है क्वेश्चन नंबर 25। इसमें क्या कहा गया है, हड़प्पा सभ्यता के पतन के लगभग डेढ़ हजार वर्षों में किस प्रकार के बदलाव हुए। सिंपल सी बात है, जो मौर्य साम्राज्य था, ठीक है, और हड़प्पा सभ्यता के अंत, इसके बीच में जो, अ, ये डेढ़ हजार वर्ष थे, इसमें किस प्रकार से क्या-क्या बदलाव हुए वो हमें बताने हैं। तो देखो बच्चों, हड़प्पा सभ्यता के पतन के लगभग डेढ़ हजार वर्षों में कई बदलाव आए। कौन-कौन से? ओके, तो पहला पॉइंट हमारा क्या कहता है कि सिंधु नदी और इसकी उपनदियों के किनारे रहने वाले लोगों के द्वारा ऋग्वेद का संकलन किया गया। That means लगभग 1500 बीसी से लेके 1000 बीसी के बीच में, ठीक है, इसका संकलन हुआ। उसके बाद उत्तर भारत, दक्कन का पठार क्षेत्र और कर्नाटक, ये सभी भारतीय उपमहाद्वीप में ये देखा गया कि कृषक जो बस्तियां थीं ये अस्तित्व में आने लगी, क्योंकि नदी के किनारे थी तो सिंचाई वगैरह आसानी से हो जाती थी, तो कृषक बस्तियां अस्तित्व में आने लगी। दूसरा, दक्कन और दक्षिण भारत के क्षेत्रों में चरागाह बस्तियों का विकास भी होने लगा, ठीक है। इसके अलावा ईसा पूर्व प्रथम शताब्दी के दौरान मध्य और दक्षिण भारत में शवों के अंतिम संस्कार के नए तरीके सामने आ गए। पहले शवों को दफनाया जाता था कुछ वस्तुओं के साथ में, है ना, हड़प्पा सभ्यता के टाइम पे, लेकिन ईसा पूर्व प्रथम शताब्दी के दौरान मध्य और दक्षिण भारत में अंतिम संस्कार के नए तरीके आ गए।
ठीक है। उसके अलावा छठी शताब्दी ईसा पूर्व का काल महत्वपूर्ण माना जाता है क्योंकि इस समय ग्रंथों की रचना शुरू हो गई थी, आरंभिक राज्यों का उदय हो रहा था, नगरों का उदय हो रहा था, बौद्ध और जैन साहित्य विभिन्न दार्शनिक विचार, जो विचारधाराएं थी इनका विकास हो रहा था, ठीक है। तो इस प्रकार से आप इसका आंसर लिख सकते हो। लेकिन अगर आपने यहाँ पे ध्यान दिया हो बच्चों तो एक आपका तीन नंबर का क्वेश्चन और पूरा हुआ यहाँ पे, कौन सा? अगर पेपर में पूछा जाए छठी शताब्दी ईसा पूर्व का काल महत्वपूर्ण काल क्यों माना जाता है इसके बारे में, तो पहले तो आप बताओगे बच्चों कि इस समय नए नए ग्रंथों की रचना हो रही थी, जैसे कि कौटिल्य के द्वारा लिखी गई आपकी आ, क्या बोलते हैं अर्थशास्त्र, ठीक है, मेगास्थनीज के द्वारा लिखी गई इंडिका, विभिन्न यात्री वृत्तांत, ठीक है, जैसे कि बौद्ध, बौद्ध और जैन साहित्य जो है इनकी बात आ जाएगी। फिर दूसरा बताओगे आरंभिक राज्यों और नगरों का उदय हुआ, जैसे महाजनपद वगैरह, इनका उदय होने लगा। इसके अलावा कई प्रकार की दार्शनिक विचारधाराएं जैसे कि बौद्ध और जैन साहित्य, इनका उदय हुआ। इवन लोहे का तेजी से उपयोग होना, ठीक है, और सोने के सिक्कों का उपयोग होना, तो ऐसी ऐसी बातें आपको बताने। तो तीन नंबर का एक क्वेश्चन ये भी पूरा हो गया, ठीक है। देखा ना, एक लाइन से मैंने आपको तीन नंबर का एक अगला क्वेश्चन भी समझा दिया, ठीक है। तो यही तो बात होती है, जब आपको इन्फॉर्मेशन अच्छे से पता हो तो आप अच्छे से और क्वेश्चन को समझ पाते हो, ठीक है। अब यहाँ पे अथवा में कहा गया है कि वैदिक परंपरा में यज्ञों की परंपरा को संक्षेप में लिखिए, यानी कि जो यज्ञ परंपरा है इसके बारे में आपको विस्तार से बताना है। तो आओ बच्चों पढ़ते हैं अच्छे तरीके से। देखो, पूर्व वैदिक परंपरा जिसकी जानकारी हमें 1500 से लेके 1000 ईसा पूर्व में संकलित किए गए ऋग्वेद से मिलती है। यानी कि अगर हम बात करें कि पूर्व वैदिक परंपरा की जानकारी हमें कहां से मिलती है, तो 1500 से 1000 ईसा पूर्व में संकलित ऋग्वेद से। अब इस समय यज्ञों के बारे में क्या बात पता चलती है, तो यज्ञों में सोमदेव, इंद्रदेव और अग्निदेव ये मुख्य देवता माने जाते थे। यज्ञों में मंत्रों का उच्चारण पहले तो होता था मौखिक रूप से, ठीक है, फिर बाद में इनको वेदों में संकलित किया गया। पहले वेद नहीं होते थे, पहले जो मंत्र होते थे वो ऐसे उच्चारित होते थे मौखिक रूप से, लिखा तो बाद में गया वेदों में, ठीक है। उसके बाद धार्मिक अनुष्ठान भी होते थे, सार्वजनिक अनुष्ठान भी होते थे। यज्ञ के दौरान राजसूय, अश्वमेघ यज्ञ ऐसे बड़े बड़े यज्ञ किए जाते थे। जैसे प्रभु श्री राम ने राजसूय अश्वमेध अश्वमेघ यज्ञ किया था, ठीक है, तो लवकुश ने उनका घोड़ा पकड़ा था, फिर युद्ध वगैरह भी हुआ था, तो ये चीजें थी। हालांकि राम जी के बीच और लवकुश के बीच युद्ध होने से पहले ही जो ऋषि मुनि थे उन्होंने आके रोक लिया था, ठीक है। उसके बाद यज्ञों के मंत्र जटिल संस्कृत भाषा में लिखे हुए थे, ठीक है। यज्ञों के जो मंत्र होते हैं ना, ये वेदों में जटिल संस्कृत भाषा में लिखे थे। इसी वजह से इन यज्ञों के मंत्रों को केवल ब्राह्मण लोग ही उच्चारित कर पाते थे और समझ पाते थे। और इस समय जब जब ऋग्वेद का संकलन किया जा रहा था, उसमें शूद्र और महिलाओं इनको यज्ञ में सुनने और शामिल होने की मनाही थी, यानी कि इनको परमिशन नहीं दी जाती थी, ठीक है। इस प्रकार से आप इसको समझ सकते हैं।
अब इन्हीं दोनों क्वेश्चन को सेम इंग्लिश मीडियम में यहाँ से देखिए कि what changes occurred in approximately one and half thousand years after the decline of Harappan civilization. तो कौन कौन से चेंजेस हुए थे तकरीबन पंद्रह सौ क्या नाम है, इन डेढ़ डेढ़ हज़ार वर्षों के दौरान, ये आप यहाँ से पढ़ सकते हैं, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन है कि write briefly about the tradition of yagas in Vedic tradition. तो क्या क्या है इसके बारे में आप यहां से पढ़ सकते हैं। ओके बच्चों, तो I hope अब आपको सारी की सारी चीजें यहाँ पे अच्छे से समझ में आ गई होंगी, ठीक है। चलिए अब जो हमारे बाकी के सेक्शन बच जाते हैं, ठीक है, कौन कौन सा, अभी आपका जो है सेक्शन नंबर सी बचेगा, ठीक है। सेक्शन सी में आपके जो है ना आठ आठ नंबर के तीन क्वेश्चन होने वाले हैं। फिर अभी आपका सेक्शन डी बचेगा जिसमें चार नंबर के तीन क्वेश्चन हैं, और सेक्शन नंबर ई जिसमें आपका पांच नंबर का एक मैप है, ठीक है। तो इसके लिए मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगा पार्ट टू की, तो आप सारे बच्चे पार्ट टू की उस वीडियो को जरूर देखना, ठीक है। इसके अलावा आपको मैं पिछले पेपर के कुछ क्वेश्चन दिखा देता हूं जो कि मैंने आपको पहले भी करवा रखे हैं। अब जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, पिछले पेपर में मैंने आपको बहुत अच्छे अच्छे एमसीक्यू करवा रखे थे, ठीक है। जैसे कि जो क्या नाम है, हड़प्पा स्थल है, इसकी खोज दयाराम साहनी ने कब की थी? 1921 में, ठीक है। रखालदास बनर्जी ने 1922 में किसकी खोज की थी? मोहनजोदड़ो की। लेकिन सिंधु घाटी में एक नवीन सभ्यता है, इसकी घोषणा जॉन मार्शल ने 1924 में की थी, ठीक है। ऐसे और भी बहुत सारे क्वेश्चन थे, जैसे कि सगुण भक्ति के अनुसार किसकी आराधना की जाती है। ओके, तो पिछले पेपर में मैंने आपको कुछ मिलान भी करवा रखे थे, जैसे विद्वान और इनका संबंध किससे है, ठीक है। अगर आपने पिछली वीडियो देखी होगी तो आपको पता होगा इसके बारे में, ठीक है। अब जैसे कि साहित्यिक परंपरा के अनुसार महाभारत के रचयिता कौन है भाई? तो वेद व्यास हैं, ठीक है। सिद्धार्थ के बचपन का क्या नाम था? तो इनके बचपन का नाम था, कहाँ चला गया, ठीक है, महात्मा बुद्ध, ठीक है। मतलब सिद्धार्थ जो है वो किसके बचपन का नाम था? तो महात्मा बुद्ध जी के बचपन का नाम था। अल-बरूनी का ग्रंथ कौन सा है? तो किताब उल हिंद है, ठीक है। और कृष्णा तुंग तुंगभद्रा दोआब क्षेत्र तक फैला हुआ था, कौन सा? विजयनगर साम्राज्य। और भी बहुत सारे क्वेश्चन थे, जैसे कि आप यहाँ पे देख लो किस शासक ने कौन कौन से सिक्के विकसित किए थे, तो वे भी मैंने आपको बता रखे अच्छे तरीके से, है ना। तीन तीन नंबर के क्वेश्चन आपको एक बार मैं दिखाना चाहूंगा। और देखो तीन नंबर के क्वेश्चन भी मैंने आपको बहुत अच्छे से बता रखे हैं। एक ये जो क्वेश्चन है कि संत कवित्री मीराबाई जी के द्वारा समाज में प्रचलित मान्यताओं का उल्लंघन किस प्रकार किया गया, वैसे तो तीन नंबर में ले रखा है, लेकिन ये आता आठ नंबर में। मैंने आंसर आपको आठ नंबर के हिसाब से बता रखा है। ये देखो बच्चों, बहुत अच्छे से सारी चीजें मैंने समझा रखी हैं। अब ये मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने पिछली वीडियो नहीं देखी होगी और शायद सच में उनको ना मिले, तो यहाँ पे मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, आप यहाँ से पढ़ लो अच्छे से, ठीक है। अब एक सेकेंड, बच्चे कहेंगे इंग्लिश में तो दिखाया ही नहीं। ये देखो आपका ये क्वेश्चन है, ठीक है, और इसका आंसर इंग्लिश मीडियम में कुछ इस प्रकार से रहने वाला है।
इसके अलावा जो मगध महाजनपद था ये शक्तिशाली कैसे था, तो उसके बारे में भी मैंने आपको बहुत अच्छे से बता रखा है, आप यहाँ से पढ़ सकते हो, ठीक है। और आ, हाँ ये देखो बच्चों, धर्मशास्त्र और धर्मसूत्र में कितने प्रकार के विवाह प्रचलित थे, तो ये भी आपको मैंने बता रखा है अच्छे तरीके से, कितने प्रकार के विवाह प्रचलित थे, ये सारी की चीज़ें, बहिर्विवाह, अंत्यविवाह, बहुपति प्रथा, बहुपत्नी प्रथा। इसके अलावा चांडालों के कर्तव्य किस ग्रंथ में दिए गए और ये हैं क्या, तो चांडालों के कर्तव्य मनुस्मृति में दिए गए हैं। पहले तो चांडाल कौन होते हैं ये समझाया गया है, फिर इनके कार्यों को बताया गया है, ठीक है। तो ऐसे करके मैंने सारे क्वेश्चन आपको ऑलरेडी समझा रखे हैं। तो इस तरीके से आज की जो हमारी वीडियो थी हम इसी को एंड करते हैं। अब फटाफट से आपके लिए मैं जो पार्ट टू की वीडियो है वो बना देता हूं, जिसमें आपको मैं खंड नंबर गा, घा और आपके जो पांचवा है इसको समझाऊंगा, ठीक है। तो चलिए बच्चों अभी के लिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आपको क्या करना है, इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर करें, अपने सभी दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें और कमेंट में अपना फीडबैक देके जरूर जाएं कि आपको पेपर कैसा लगा। बाकी ऑल the best आपके कल के history के mid term के एग्जाम के लिए। वेट कीजिए पार्ट टू का। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।